श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने मंदिर निर्माण के लिए अस्थायी लोगो जारी किया है। माना जा रहा है कि मंदिर निर्माण के बाद ये लोगो प्रतीक के रूप में मुख्य द्वार पर भी अंकित हो सकता है। इस लोगो में भगवान श्री राम के साथ हनुमान जी का भी जिक्र करते हुए देश के नाम संदेश अंकित है। कोरोना संक्रमण के कारण मंदिर निर्माण का कार्य भी रुका हुआ है, लेकिन जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट लगातार अपने सभी कागजी कार्य को पूरा करते हुए आज मंदिर निर्माण का लोगो भी जारी कर दिया है। इस लोगो को किसी एक्सपर्ट द्वारा नहीं बल्कि स्थानीय कार्यकर्ताओं के द्वारा ही बनाया गया, जिसमें सूर्यवंशी प्रतीक के साथ भगवान राम और उनके भक्त हनुमान जी को अंकित किया गया है। इसके साथ ही लोगों में नीचे राम विग्रहवान धर्म भी अंकित है। धार्मिक एक्सपर्ट की माने तो लोगों में नीचे लिखे सूत्र वाल्मीकि रामायण के अरण्य कांड का है ये पूरा श्लोक। ये श्लोक उस समय का है जब रावण राम को दोषी ठहराते हुए मारीच से सीता के अपहरण में सहायता चाहता है। सहायता देने से पूर्व मारीच रावण को भला बुरा कहता है, जिसका व्याख्यान इस श्लोक में अंकित है। वहीं भावना के अनुरूप बने इस केस को राम मंदिर को मुख्य घर पर अंकित किया जाएगा। वहीं राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महामंत्री चंपत राय ने इस लोगो को जारी करते हुए बताया कि ये लोगों को बड़े एक्सपर्ट से नहीं बनाया है। यहाँ लोगों को सामान्य 30 वर्ष से कम से नवयुवकों से इसे तैयार किया है या लोगों को आपस में बातचीत के आधार पर तैयार किया गया है। वहीं बताया कि इस लोगों को तैयार करते वक्त भगवान राम का लोगो बनाना है, इसलिए राम की फोटो होनी चाहिए थी। तो एक व्यक्ति ने पहले तो राम का स्ट्रेस तैयार किया या कंप्यूटर के द्वारा नहीं बल्कि हाथ से डिजाइन किया। तो वहीं दूसरे युवक ने भगवान राम को सूर्यवंशी बताया, जिसके आधार पर सूर्य की कल्पना को भी अंकित किया गया। सूर्य का अर्थ है गोल, इसलिए सूर्य के बीच में भगवान राम को रखा गया। तो वहीं अगले ने भगवान राम को किस प्रकार से संदेश देने की बात कही तो उसमें लोगों में नीचे यह स्तुति लिखी गई, जिसमें यहाँ संदेश होता है।
पहली बात तो ये समझ लो कि ये किसी प्रोफेशनल ने, लोगो बनाने वाली कंपनी ने, 10-20 कंपनियों ने 25-50 चित्र ड्राइंग बना कर दी, उसमें से किसी एक का सिलेक्शन कर लिया, ऐसा नहीं हुआ। लोगो बनाना ही था, आज नहीं बनाते कल बनाते। लेकिन हाँ, अनेक नौजवान व्यक्तियों ने अपने अपने सुझाव दिए और उन सारे सुझावों को एक जगह इकट्ठा कर दिया, वो चित्र बन गया। राम सूर्यवंश के अंतर्गत आते हैं। सूर्य गोल है तो एक घेरे में से बाहर सूर्य की किरणें निकल रही हैं। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र का लोगो है, उसमें राम है, तो राम का एक रेखा चित्र है जो एक पेंटर ने बना दिया, एक आर्टिस्ट लड़के ने। राम, वाल्मीकि रामायण में राम को धर्म का स्वरूप बताया गया है।
वाल्मीकि रामायण की वो पंक्ति उसमें नीचे लिख दी गई। वाल्मीकि रामायण में राम, रावण जब राम के बारे में उल्टा सीधा गलत वाक्यों का प्रयोग करता है तो कोई रावण को समझाता है कि राम धर्म का ही साक्षात रूप हैं। उनको आप कोई मनुष्य या ऐसा वैसा व्यक्ति न समझो। वाल्मीकि रामायण की ये छोटी सी पंक्ति श्लोक की, ये हमने अनेकों बार भाषणों में सुनी थी, अनेकों साधुओं से सुनी थी। वो पंक्ति सुनी हुई याद आ गई, किसी ने याद दिला दी, वो उसमें रख दी। हनुमान जी राम के भक्त हैं और राम जी हनुमान जी को खोजते खोजते किष्किंधा पहुँचे थे। राम और हनुमान ये एक दूसरे के पर्यायवाची पूरक हैं। राम का काम हनुमान जी के बिना नहीं चलता और हनुमान जी का जीवन राम के बिना नहीं है। इसलिए किसी ने सुझाव दिया, हनुमान जी बैठाओ, तो हनुमान जी एक बैठाते तो चित्र बिगड़ जाता, इसलिए दो बैठा दिए। लेकिन समाज के सामान्य नागरिक जो किसी प्रकार का ड्राइंग, पेंटिंग का प्रोफेशनल काम नहीं करते, ऐसे अनेक लोगों की सलाह उसमें जोड़ दी गई और वो चित्र बन गया। जिसने भी देखा उसने उसको अच्छा बताया है, प्रशंसा की है। हमने तैयार तो कर लिया था, ये ज़रूर सोचते थे कब इसको समाज को दिखाएं। तो आज हनुमान जयंती भी है और आज राम जी की छठी पूजा भी हो रही है।
मुहूर्त अच्छा है।
दोनों अच्छे थे, हमने मीडिया को दे दिए।
ये जो।
तो वाल्मीकि रामायण का ये हिस्सा है, रामो विग्रहवान धर्म। विग्रह कहते हैं मूर्ति को। राम धर्म की मूर्ति है। मूर्ति जो आंखों से दिखाई दे, कुछ चीजें दिखाई नहीं देती, धर्म दिखाई नहीं देता। धर्म कहते हैं कर्तव्य को। धर्म समाज में सुख, शांति, स्थायित्व प्रदान करता है। धर्म का पालन करने से मनुष्य की लो इस संसार में धरती पर प्रशंसा होती है।